हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी स्मार्ट स्टूडियो में। आज हम Indian Polity में संविधान की विशेषताओं के बारे में पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम संविधान की विशेषताओं से संबंधित 40 प्लस महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो चलते हैं सेशन की ओर। पहला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है? राइट आंसर है बी, भारत का। विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान भारत देश का है। दूसरा प्रश्न है, भारतीय संविधान कैसा है? राइट आंसर है डी, अंशतः कठोर और अंशतः लचीला। भारतीय संविधान अंशतः कठोर और अंशतः लचीला है। तीसरा प्रश्न है, भारत का संविधान किस प्रकार का है? राइट आंसर है सी, नम्य और अनन्य। भारत का संविधान नम्य और अनन्य प्रकार का है। भारत का संविधान नम्य और अनन्य प्रकार का है। चौथा प्रश्न है, भारत के संविधान में भारत को क्या माना गया है? राइट आंसर है सी, राज्यों का एक यूनियन। भारत के संविधान में भारत को राज्यों का एक यूनियन माना गया है। पांचवा प्रश्न है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसका तात्पर्य क्या है? इसका तात्पर्य है कि भारत देश का राज्य स्तर पर कोई अपना स्वयं का धर्म नहीं है। राइट आंसर होगा बी, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसका तात्पर्य यह है कि उसका राज्य स्तर पर कोई अपना स्वयं का धर्म नहीं है। छठवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? भारत का संविधान अध्यक्ष, अध्यक्षात्मक है, यह गलत है। भारत एक नाममात्र का राजतंत्र है, यह गलत है। भारत एक कुलीन तंत्र है, यह कथन भी गलत है। राइट आंसर होगा डी, भारत एक संसदात्मक प्रजातंत्र है, यह कथन सत्य है। सातवां प्रश्न है, भारतीय संविधान के संबंध में कौन सा कथन सही है? राइट आंसर है बी, यह दूसरे देशों के संविधान से प्रभावित है। यह कथन भारतीय संविधान के बारे में सत्य है, जबकि यह एक मौलिक संविधान है, यह कथन गलत है। यह दूसरे देशों की संविधान की बिल्कुल नकल है, यह कथन भी गलत है। आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। भारत का संविधान भारत में संसदीय पद्धति की सरकार की व्याख्या करता है, यह कथन सत्य है। भारतीय संविधान द्वारा स्वतंत्र न्यायपालिका की स्थापना की गई है, यह कथन भी सत्य है। और भारतीय संविधान भारत में विधि के शासन की व्याख्या करता है, यह कथन भी सत्य है। राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी। नौवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है?
राइट आंसर है डी, संविधान के प्रवर्तन के समय ही संविधान में मूल कर्तव्य शामिल है। यह कथन असत्य है। मूल कर्तव्यों को बाद में संशोधन करके जोड़ा गया था। जबकि संविधान के बारे में कौन-कौन से कथन सत्य हैं? संविधान निर्मित, लिखित और सर्वाधिक व्यापक है, यह कथन सत्य है। भारत का संविधान प्रभुत्व संपन्न, लोकतंत्रात्मक, पंथनिरपेक्ष और समाजवादी संविधान है, यह कथन सत्य है। और भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को समाविष्ट किया गया है, यह कथन भी सत्य है। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? भारतीय संविधान में कई विदेशी संविधान के तत्वों का समावेश किया गया है, यह कथन सत्य है। भारतीय संविधान एकल नागरिकता का प्रावधान करता है, यह कथन सत्य है। और भारतीय संविधान वयस्क मताधिकार की व्यवस्था करता है, यह कथन भी सत्य है। राइट आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। ग्यारहवां प्रश्न, भारत का संविधान है। राइट आंसर है सी, कठोर कम लचीला अधिक। भारत का संविधान कठोर कम और लचीला अधिक है। बारहवां प्रश्न, भारतीय संविधान का स्वरूप किस प्रकार का है? राइट आंसर है सी, संरचना में संघात्मक और भावना में एकात्मक। भारतीय संविधान का स्वरूप संरचना में संघात्मक और भावना में एकात्मक है। तेरहवां प्रश्न है, भारतीय संविधान भावना में एकात्मक है क्योंकि केवल संसद को संवैधानिक संशोधन प्रक्रिया आरंभ करने का अधिकार है। कुछ परिस्थिति में संसद को राज्य के लिए कानून बनाने का अधिकार है और अखिल भारतीय सेवाओं के कारण भारतीय संविधान भावना में एकात्मक है। इन तीनों कारणों से भारतीय संविधान को भावना में एकात्मक माना जाता है। इसका राइट आंसर होगा डी, उपरोक्त तीनों कारणों से। चौदहवां प्रश्न, भारतीय संविधान के संदर्भ में कहा जाता है कि यह क्या है? राइट आंसर है बी, वकीलों का स्वर्ग है। भारतीय संविधान के संदर्भ में कहा जाता है कि यह वकीलों का स्वर्ग है। पंद्रहवां प्रश्न है, भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव किसका पड़ा था? राइट आंसर है ए, भारत सरकार अधिनियम 1935 का। भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव भारत सरकार अधिनियम 1935 का पड़ा था। सोलहवां प्रश्न, निम्न में से यह किससे निर्धारित होता है कि भारत का संविधान परिसंघीय है? राइट आंसर है सी, केंद्र एवं राज्य के बीच शक्तियों के विवरण से। भारत का संविधान परिसंघीय है, यह केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों के विवरण से निर्धारित होता है। सत्रहवां प्रश्न, भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर निर्भर करता है कि जनता को सरकार चुनने और बदलने का अधिकार प्राप्त है। भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर निर्भर करता है कि जनता को सरकार चुनने और अधिक और बदलने का अधिकार प्राप्त है। अठारहवां प्रश्न है, भारतीय संविधान में कुल कितने आर्टिकल हैं? राइट आंसर है डी, 450 से अधिक आर्टिकल। भारतीय संविधान में 25 भाग और 470 आर्टिकल हैं। वर्तमान समय में भारतीय संविधान में 25 भाग और 470 आर्टिकल हैं। उन्नीसवां प्रश्न, भारत में किस प्रकार की शासन व्यवस्था अपनाई गई है? राइट आंसर है बी, ब्रिटिश संसद संसदात्मक प्रणाली। भारत में ब्रिटिश संसदात्मक प्रणाली अपनाई गई है। बीसवां प्रश्न, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? राइट आंसर है बी, संविधान। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में संविधान सर्वोच्च है। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में सर्वोच्च स्थान किसका है? संविधान का। इक्कीसवां प्रश्न, भारतीय संविधान का बृहद होने का क्या कारण है? राइट आंसर है डी, इसमें संघ व राज्य दोनों सरकारों का संविधान है, इस कारण भारतीय संविधान का आकार बड़ा है। बाईसवां प्रश्न, भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? राइट आंसर है सी, सर्वोच्च न्यायालय। भारतीय संविधान का अभिभावक सर्वोच्च न्यायालय है। तेईसवां प्रश्न, भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र सीमा क्या है? राइट आंसर है ए, अठारह वर्ष। भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र सीमा अठारह वर्ष है। चौबीसवां प्रश्न, भारतीय संघीय व्यवस्था की एक विशेषता कौन सी है? राइट आंसर है बी, संविधान की सर्वोच्चता। भारतीय संघीय व्यवस्था की एक व्यवस्था संविधान की सर्वोच्चता है। पच्चीसवां प्रश्न, भारत के संविधान में संघीय शब्द की जगह किन शब्दों को स्थान दिया गया है? राइट आंसर है सी, राज्यों के संघ को। भारत के संविधान में संघीय शब्द की जगह राज्यों के संघ को स्थान दिया गया है। संघीय शब्द की जगह किसको स्थान दिया गया है? राज्यों के संघ को। छब्बीसवां प्रश्न, भारतीय संविधान में कितनी सूचियां हैं? राइट आंसर है सी, तीन। भारतीय संविधान में तीन सूचियां हैं। सत्ताईसवां प्रश्न, भारत का संविधान अपना प्राधिकार किससे प्राप्त करता है? राइट आंसर है सी, भारत की जनता से। भारत का संविधान अपना प्राधिकार भारत की जनता से प्राप्त करता है। अट्ठाईसवां प्रश्न, भारत में वैध प्रभुसत्ता किसमें निहित है? राइट आंसर है डी, संविधान में।
भारत में वैध प्रभुसत्ता संविधान में निहित है। उनतीसवां प्रश्न, भारतीय संविधान की संरचना किस प्रकार की है? राइट आंसर है डी, कुछ एकात्मक और कुछ कठोर। भारतीय संविधान की संरचना कुछ एकात्मक और कुछ कठोर है। तीसवा प्रश्न है, भारत के संविधान के अधीन निम्न कथनों में से कौन सा सही है? राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। संविधान सर्वोच्च है, यह कथन सत्य है। संघ और राज्य सरकारों के बीच शक्तियों का स्पष्ट विभाजन है, यह कथन भारतीय संविधान के बारे में सत्य है। संविधान के संशोधन के लिए विहित प्रक्रिया का अनुसरण करना होता है, यह कथन भी भारतीय संविधान के बारे में सत्य है। राइट आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी। इकतीसवां प्रश्न, लिखित संविधान की अवधारणा ने सर्वप्रथम कहाँ जन्म लिया था? राइट आंसर है ए, फ्रांस में। लिखित संविधान की अवधारणा ने सर्वप्रथम फ्रांस में जन्म लिया था। बत्तीसवां प्रश्न, अध्यक्ष अध्यक्ष शासन का उदय सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? राइट आंसर है डी, अमेरिका में। अध्यात्मक शासन का उदय सर्वप्रथम अमेरिका देश में हुआ था। तैतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है? राइट आंसर है डी, साम्यवादी राज्य। साम्यवादी राज्य भारतीय संविधान का दर्शन नहीं कराता है। भारतीय संविधान एक कल्याणकारी, समाजवादी और राजनीतिक राज्य का दर्शन कराता है। चौंतीसवां प्रश्न, विश्व का सबसे बड़ा लिखित और सर्वाधिक व्यापक संविधान कौन सा है? भारत का। विश्व का सबसे बड़ा व्यापक और लिखित संविधान भारत देश का है। पैंतीसवां प्रश्न, इनमें से कौन भारतीय संघीय व्यवस्था में एकात्मक तत्व है? राइट आंसर है सी, ए और बी उपरोक्त दोनों। राज्यपालों की नियुक्ति और अखिल भारतीय सेवाएं भारतीय संघीय व्यवस्था में एकात्मक तत्व है। छत्तीसवां प्रश्न, भारत में राजनीतिक व्यवस्था के मूलभूत लक्षण कौन से हैं? यह एक लोकतांत्रिक गणतंत्र है, यह मूलभूत लक्षण है। इसमें संसदात्मक रूप की सरकार है, यह भी मूलभूत लक्षण है। और सर्वोच्च सत्ता इसमें भारत की जनता में निहित है, यह भी एक मूलभूत लक्षण है। राइट आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी मूलभूत लक्षण हैं। सैंतीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय संघ और अमेरिका संघ दोनों में साझा करती है? राइट आंसर है डी, भारत की व्याख्या के लिए संघीय सर्वोच्चता। भारतीय संघ और अमेरिका संघ में संविधान की व्याख्या के लिए संघीय सर्वोच्चता यह विशेषता साझा करती है। अड़तीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन भारतीय राज्य व्यवस्था में सर्वोच्च है? राइट आंसर है बी, संविधान।
संविधान भारतीय राज्य व्यवस्था में सर्वोच्च है। उनतालीसवां प्रश्न, भारतीय संविधान का आप किस प्रकार वर्णन करेंगे? राइट आंसर है सी, विश्व के सबसे विस्तृत संविधान में से एक। भारतीय संविधान विश्व के सबसे विस्तृत संविधान में से एक माना जाता है। चालीसवां प्रश्न, भारत का संविधान मान्यता प्राप्त करता है। राइट आंसर है सी, धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों को। भारत का संविधान धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों को मान्यता प्राप्त करता है। Thanks for watching. आज हमने संविधान की विशेषताओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ा। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।